Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और गाइज हम लोग आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं AJAX tutorial. हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट सीखने वाले हैं AJAX tutorial क्या होता है, और हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिकल भी करेंगे। मैं यहाँ पे प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन करके भी दिखाऊंगा कि Ajax का क्या फ़ायदा और हम लोग Ajax को क्यों यूज़ करें। और Ajax एक बहुत ही कमाल की टेक्नोलॉजी है और मैक्सिमम साइट्स पे आजकल यूज़ होती है। साइट्स मतलब वेबसाइट पे आजकल यूज़ होती है। आजकल जो आप फ्रेमवर्क्स देखते हो, जैसे आप रिएक्ट सीख रहे हो, आप एंगुलर सीख रहे होते हैं, बहुत सारे लोग, बहुत सारी वेबसाइट इन सारे फ्रेमवर्क्स को, मॉडर्न फ्रेमवर्क्स को यूज़ करके बनी होती हैं, वो कहीं ना कहीं बैकएंड में Ajax को यूज़ कर रही होती हैं। इनके क्या फ़ायदे हैं, सारी चीज़ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना किसी टाइम को वेस्ट किए चलिए स्टार्ट करते हैं। और आपको क्या करना है, अभी तक हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को सिंपली सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लेना है, जिससे कि ऐसे ही लेटेस्ट videos आपको मिलती रहें। और सपोर्ट करिए, जल्दी से हमें हंड्रेड के कंप्लीट करना है। तो चलते हैं और बारी बारी से हम लोग समझते हैं कि बेसिकली Ajax होता क्या है एंड then Ajax कैसे काम करता है। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे फर्दर प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन, और बहुत सारे तरीके होते हैं Ajax को करने के, वो सब शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करें what is Ajax, Ajax का मतलब क्या है, तो सबसे पहला ही वर्ड बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग होता है, मोस्ट ऑफ लोग को नहीं पता होता है कि Ajax का फुल फॉर्म क्या होता है। तो यहाँ अगर मैं बात करूँ, Ajax stands for asynchronous JavaScript and XML. तो यहाँ से अगर हम देखें तो यहाँ से ए ले लिया गया एंड यहाँ से जे ले लिया गया एंड यहाँ से ए ले लिया गया एंड यहाँ से एक्स ले लिया गया। तो इसीलिए इसको बोलते हैं Ajax या Ajax, बहुत सारे लोग बोलते हैं एसिंक्रोनस javascript. अब इसको समझने के लिए सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं, then मैं अपना तरीका यूज़ करता हूँ Ajax को समझाने के लिए। अगर मैं Ajax क्या होता है इसकी बात करूँ तो Ajax is a mechanism for making partial page updates. It enables you to update section of a page with data that comes from the server, avoid full page refresh. तो अब इसमें होता क्या है, Ajax का मतलब होता है कि भाई ये एक मैकेनिज्म है जिसके जिसकी हेल्प से हम लोग क्या कर पाएंगे, सिर्फ पूरे वेब पेज का वही हिस्सा अपडेट कर पाएंगे जो ज़रूरत है। एंड वो हिस्सा अपडेट तो होगा बाय कॉलिंग, वो रिक्वेस्ट जाएगी सर्वर को, सर्वर पे डेटा, सर्वर से डेटा आएगा एंड then वो section of the page update हो जाएगा। आपको पूरे पेज को अपडेट करने की ज़रूरत नहीं होगी। एंड इससे क्या होगा कि पूरे पेज को जब हम लोग अपडेट नहीं करेंगे तो वहाँ पे जो हमारा रिफ्रेश होगा पेज, वो बार बार रिफ्रेश होता है। अन आ, कह सकते हैं जो पे, जो डेटा नहीं रिफ्रेश होना, नहीं लोड होना चाहिए वो भी लोड होता था, जिसकी वजह से हम लोग का क्या होता था कि मैक्सिमम लोडिंग टाइम हो जाता था और लोडिंग टाइम बढ़ जाता था। इससे क्या होगा, अब क्या होगा कि अब जितनी ज़रूरत है उतना ही डेटा हमारा लोड होगा एंड बाकी का डेटा हमारा सेम पेज एग्जैक्ट पे रहेगा। ये होता हमारा Ajax का कॉन्सेप्ट, सिंपली एसिंक्रोनस javascript, मतलब जितना डेटा चाहिए उतना ही लाओ, फर्जी का पेज रीलोड वगैरह करके एक्स्ट्रा डेटा को लोड मत करो। तो यहाँ पे ये काम कैसे करता है सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे कि क्या है Ajax, ये तो समझ गए, कैसे काम करता है सारी चीज़ें हम लोग समझेंगे।
अब हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा एक बार, एक दो बार हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं और एग्जाम्पल समझ लेते हैं Ajax क्या होता है। अब जब पुरानी वेबसाइट्स हम लोग देखें, अगर किसी भी पुरानी वेबसाइट, बहुत ज़्यादा पुरानी वेबसाइट को हम लोग उठा के देखें तो वहाँ क्या होता था, बार बार पेज को रीलोड करना पड़ता था डेटा को लोड करने के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं पहली बार यूट्यूब की साइट खोलता हूँ, यहाँ पे फर्स्ट टाइम आके अगर मैं यहाँ पे यूट्यूब ओपन करता हूँ, गूगल ओपन करता हूँ, यहाँ मैंने यूट्यूब ओपन किया तो आप देखोगे यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे रीलोडिंग या फिर यहाँ पे आइकन घुमा था, पूरा का पूरा पेज लोड हुआ। इसका मतलब सिंपली क्या है, अगर मैं यहाँ देखिए मैंने यहाँ पे क्लिक किया, फिर से पूरा का पूरा पेज रीलोड हुआ, रीलोड हुआ। तो ये है सिंक्रोनस रिक्वेस्ट। यहाँ पे सिंक्रोनस रिक्वेस्ट जा रही है, ठीक है, बार बार पूरा पूरा कंटेंट लोड हो रहा है सर्वर से। अगर मैं क्या करूं, सपोज मैंने यहाँ पे एक्सप्लोर पे क्लिक करूं, आप देखिए अब ये पेज यहाँ पे रीलोड नहीं हुआ। That means एक बार पेज लोड हो गया, पूरा का पूरा पेज लोड हो गया, उसके बाद जो डेटा चाहिए वही डेटा हमें यहाँ पे मिला। इसका मतलब यहाँ पे Ajax कहीं ना कहीं Ajax यूज हो रहा है, बैकएंड में डेटा गया, बैकएंड में रिक्वेस्ट गई सर्वर को, एंड यहाँ का डेटा हमें चेंज करना था तो यहाँ का डेटा चेंज हो गया। इसका मतलब इस पेज पे कहीं ना कहीं यूज़ हो रहा है हमारा Ajax यूज़ हो रहा है। अगर मैं ट्रेंडिंग में जाऊँ क्लिक करूँ तो देखिए यहाँ पे एक लाइन इधर से इधर को गई है, सीधी सीधी इधर से इधर को गई है और पूरा का पूरा यहाँ का कंटेंट चेंज हो गया। आप देखोगे तो ये वाला पोर्शन नहीं चेंज हो रहा है यहाँ से। अगर ये पोर्शन दिखाऊँ इसका मतलब ये Ajax है। इसीलिए इसी तरह आप सर्च भी देखो, अगर मैं यहाँ पे सर्च करना स्टार्ट करूँ कोड विद Durgesh, तो आप देखोगे जैसे मैं डी यू लिख रहा हूँ पूरा पूरा रिजल्ट दे रहा है। अब ये रिजल्ट कहीं ना कहीं से तो सर्वर से आ रहे होंगे ना, क्लाइंट से तो आ नहीं रहे हैं। तो होता क्या है, जैसे ही आप टाइप कर रहे हो तो यहाँ पे रिक्वेस्ट बैकएंड में जा रही होती है और आपका पेज यहाँ पर रीलोड नहीं हो रहा होता है। इसका मतलब सिंक्रोनस नहीं रिक्वेस्ट है। आप जैसे टाइप करते जा रहे हो और सर्वर पे रिक्वेस्ट जा रही है, वहाँ से रिजल्ट, ये सारे रिजल्ट फेच होके अपने आप से आ रहे हैं। इसका मतलब ये पूरा का पूरा काम Ajax हो रहा है, सर्वर साइड से ये डेटा लोड हो रहा है। इस तरह आप फेसबुक सर्च करते हो, गूगल सर्च में भी जब आप ये कोड लिखते हो तो आप देखते हो यहाँ पे रिजल्ट्स आते रहते हैं। वो कहाँ से आते हैं? वो भाई सर्वर से ही आते हैं और वो Ajax होता है, पूरा का पूरा पेज आपका एज it is रहता है। या आप जब फेसबुक पे चैटिंग वगैरह करते हो तो चैट बॉक्स होता है, चैट चैट बॉक्स विंडो, वहीं पे आप मैसेज करते रहते हो, डेटा सर्वर पे जाता रहता है, डेटाबेस में सेव होता रहता है। एंड वहाँ से क्या होता है कि वहाँ से रेस्पॉन्स भी आता रहता है, आप वहीं पे चीज़ें अपडेट होती रहती हैं, तो उतना ही पोर्शन अपडेट होता रहता है, बाकी डेटा क्या रहता है, बचा रहता है। तो यही बेसिक कॉन्सेप्ट है Ajax का। Ajax सिंपली अवॉइड करता है पूरे पेज को रीलोड होने से, या पूरा पेज फर्जी जो रिफ्रेश हो रहा है या फर्जी जो पेज सर्वर भेज रहा है या डेटा भेज रहा है उसको अवॉइड करेगा। जितना डेटा चाहिए सेक्शन ऑफ द पेज, ये पूरा पूरा सेक्शन है, उस पेज को ये क्या करेगा, सिर्फ उतना ही डेटा अपडेट करेगा, उतना ही पेज अपडेट करेगा, उतना ही डेटा सर्वर से मांगेगा कि भैया मुझे यही चीज़ सिर्फ चाहिए और चीज़ हमें नहीं चाहिए। तो गाइज अगर मैं बात करूं Ajax काम कैसे करता है, तो Ajax का पूरा पूरा काम होता है, हमारे पास जो ब्राउज़र होता है, अगर यहाँ पे मैं बताऊँ, ये सपोज हमारे पास ब्राउज़र है, जैसे क्रोम वगैरह हम लोग यूज़ करते हैं, जो भी ब्राउज़र है हमारे पास, उस ब्राउज़र के पास एक ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है, और उस ऑब्जेक्ट का नाम है XML request.
ठीक है। इस XML रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट को यूज़ करके सारा का सारा काम होता है। बहुत सारे लोग इसको XHR भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो जो भी Ajax की रिक्वेस्ट जाएगी वो इसी ऑब्जेक्ट को यूज़ करके हम लोग सर्वर को भेज सकते हैं रिक्वेस्ट, ठीक है। इसीलिए मतलब आप पूरा पूरा पेज रीलोड नहीं होगा, हम लोग इस ऑब्जेक्ट को यूज़ करेंगे XML रिक्वेस्ट, XML रिक्वेस्ट, ठीक है। XML रिक्वेस्ट, अगर मैं इसका नाम बताऊं भाई, इसको मैं XML रिक्वेस्ट बोलता हूं, अगर इसका नाम है तो इसको हम लोग एक्चुअली नाम है XML HTTP request, XML HTTP request, तो ये है पूरा इसका नाम, ठीक है। अब क्योंकि मैं बार बार XML HTTP request भूल जाता हूँ, थोड़ा सा अजीब सा मुझे लगता है, तो बार बार XML रिक्वेस्ट के नाम से याद रखता हूँ, बट जब लिखता हूँ तो मुझे याद रहता है कि भैया हमें XML HTTP request बोलना है। तो ये वाला ऑब्जेक्ट है, आप लोग इस वाले ऑब्जेक्ट को यूज़ कर सकते हो रिक्वेस्ट को भेजने के लिए। अब ये मैं सिंपली XML रिक्वेस्ट के नाम से याद रखता हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा छोटा है, ये थोड़ा ज़्यादा लंबा रहता है, तो इस नाम से मैं याद रखता हूँ, आप लोग भी इस नाम से याद रख सकते हैं। और ये नाम एक्चुअली आपको यूज़ करना है, ये वाला ऑब्जेक्ट है, ठीक है, XML HTTP request. तो इसको हम लोग यूज़ करेंगे। ये बेसिकली हमारी हेल्प करेगा डेटा को, रिक्वेस्ट को सेंड करने के लिए एंड रिक्वेस्ट को रिसीव करने के लिए, रिक्वेस्ट को सेंड करने के लिए, रिक्वेस्ट को रिसीव करने, कैसे यूज़ करना है, कैसे यूज़ नहीं करना है, वो सब चीज़ हम लोग अभी देखते हैं, ठीक है। बट आप याद रखिएगा हमें XML HTTP request चाहिए डेटा को, रिक्वेस्ट को सेंड करने के लिए, रिक्वेस्ट को रिसीव करने के लिए। Ajax की एक, Ajax का एक और फीचर होता है भाई, अगर आप नॉर्मल तरीका यूज़ कर रहे हो पेज को रीलोड वाला, दैट मीन्स कि आप पूरा पूरा पेज सर्वर से लोड लोड कर रहे हो, सिंक्रोनस तरीका यूज़ कर रहे हो, तो अगर आप कोई रिक्वेस्ट भेजते हो तो वो क्या करेगा, उस रिक्वेस्ट को ब्लॉक, मतलब बाकी रिक्वेस्ट को ब्लॉक कर देगा, ठीक है। और Ajax क्या करता है, अगर आपने एक रिक्वेस्ट भेजी, सपोज R1 आपने सर्वर को भेज दी है कुछ डेटा पाने के लिए, तो ये सर्वर जब तक इसको सर्व कर रहा है तब तक, क्योंकि ये ब्लॉक नहीं करेगा, ठीक है, तो ये क्या करेगा, ये R2 भी उसी से भेज सकता है पैरेलल में, फिर R3 भी भेज सकता है एंड फिर R4 भी भेज सकता है। इसी तरह multiple request at a time भेज सकता है सर्वर के पास। जबकि अगर हम Ajax नहीं यूज़ करेंगे तो क्या होगा कि आपको वो ब्लॉक कर देगा। जैसे आपने कोई पेज बटन पे क्लिक किया, अबाउट पे क्लिक किया, तो वो तब तक पेज रीलोड होता रहेगा, आप बाकी कुछ नहीं कर पाओगे। तो अगर आप Ajax नहीं यूज़ करते हो तो आपका पूरा पूरा पेज क्या हो जाता है, ब्लैक ब्लॉक हो जाता है। और Ajax क्या करेगा, ये ब्लॉक नहीं करता है पेज को, आप multiple request at a time भेज सकते हो, सर्वर उसे रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करके प्रोसेस करके वापस आपको रिस्पॉन्स में भेज देगा। अब इससे फ़ायदा क्या है, इससे भाई बहुत सारे फ़ायदे हैं। सिर्फ एक सबसे इंपॉर्टेंट एक फ़ायदा है कि ये यूज़र एक्सपीरियंस को सबसे ज़्यादा अच्छा बनाता है। बार बार पूरा का पूरा अननेसेसरी पेज रीलोड नहीं होता है या सर्वर से लोड नहीं होता है, इंटरेक्शन बहुत बढ़िया बनता है और इस वेबसाइट या फिर साइट की परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी बन जाती है। तो Ajax has very Ajax has become so popular that you hardly find the application that does not use Ajax to some extent. तो अब Ajax इतना ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है कि अब हमें बहुत कम वेबसाइट ऐसे मिलेंगे जो Ajax को नहीं यूज़ कर रहे होंगे। अदरवाइज़ बहुत बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हैं, जैसे जीमेल हो गया, गूगल मैप हो गया, गूगल डॉक्स हो गया, यूट्यूब हो गया, फेसबुक हो गया, फ्लिकर हो गया, एंड बहुत सारे एप्लीकेशन है। इवन अब तो नॉर्मल वेबसाइट्स में भी लोग Ajax को यूज़ कर रहे हैं। तो ये पूरी की पूरी कहानी हो गई Ajax होता क्या है, आई थिंक आप समझ गए। अब बात करते हैं Ajax काम कैसे करता है एंड Ajax को हम लोग कैसे चीज़ें समझ सकते हैं, how Ajax work. तो Ajax कैसे काम करता है इस चीज़ को समझने के लिए हम यहाँ पे आ जाते हैं एंड हम क्या करेंगे, हम बारी बारी से चीज़ समझेंगे। पहले हम Ajax को समझेंगे, Ajax कैसे काम करता है, एंड then उसके बाद हम लोग समझेंगे कि अगर हम नॉर्मल रिक्वेस्ट मारते हैं तो नॉर्मल रिक्वेस्ट कैसे जाती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं Ajax की, एंड Ajax का फ़ायदा भी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा कोई भी रिक्वेस्ट आप मार रहे हो, चाहे सिंक्रोनस रिक्वेस्ट हो सर्वर से डेटा लोड करने के लिए, तो वो रिक्वेस्ट मोस्टली अभी मैं ऐसा सपोज कर रहा हूँ कि आप वो रिक्वेस्ट ब्राउज़र से मार रहे हो and that is your Chrome, ठीक है। ये रिक्वेस्ट आप ब्राउज़र से मार रहे हो, गूगल क्रोम है आपके पास, ठीक है। एंड ये रिक्वेस्ट मारोगे कहाँ, आपके पास एक सर्वर होगा, वहाँ से रिक्वेस्ट मारोगे। तो सपोज हमारे पास यहाँ पे एक सर्वर है, तो मैं ऐसे बना दे रहा हूँ आपके सर्वर को, ठीक है। यहाँ से हमारी इंफॉर्मेशन लोड होनी है, यहाँ से हमारी इंफॉर्मेशन लोड होनी है। अगर आप नॉर्मल रिक्वेस्ट मारते हो तो ऑब्वियसली बात ब्राउजर रिक्वेस्ट मारेगा और पेज को सिंपली लोड कर देगा, यहाँ पे HTML दिखा देगा। लेकिन अगर आपको Ajax रिक्वेस्ट मारनी है तो आपको यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट, एंड उस ऑब्जेक्ट का नाम है, अभी मैंने आपको बताया था, ये जो ऑब्जेक्ट है वो है हमारा XML HTTP request का ऑब्जेक्ट है। अभी हम लोग इसको यूज़ करेंगे अपने प्रोग्राम में, एंड हम लोग इस ऑब्जेक्ट को यूज़ करके एंड then हम अपने सर्वर पे रिक्वेस्ट मारेंगे, ठीक है। अब ये जो रिक्वेस्ट होगी वो Ajax एसिंक्रोनस वाली Ajax वाली रिक्वेस्ट होगी, ठीक है, Ajax वाली रिक्वेस्ट होगी। Ajax के वाली रिक्वेस्ट का मतलब होता है कि यहाँ पे जो पूरा पेज लोड हुआ होगा उसमें कुछ पोर्शन के लिए ही ये रिक्वेस्ट गई होगी, एंड जब रिस्पॉन्स आएगा तो हम लोग को ये रिस्पॉन्स यहीं से मिलेगा, ठीक है। दैट मीन्स ये रिस्पॉन्स पहले यहाँ को आएगा एंड then यहीं से रिस्पॉन्स मिलेगा, और ये पेज, ये जो पोर्शन जिसके लिए रिक्वेस्ट गई थी वो अपडेट हो जाएगी। एंड अगर मल्टीपल रिक्वेस्ट आप मारते भी हो Ajax को यूज़ करके, तो आपका जो मतलब रिक्वेस्ट वो आपका जो सेशन मतलब कह सकते हो ब्लॉक नहीं करेगा, क्योंकि ये Ajax है। आई थिंक मैं समझा पा रहा हूँ आपको, ठीक है। तो इसको हम लोग कुछ और भी तरीके से समझ सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल इस Ajax की बात करते हैं। यहाँ पे सपोज हमारे पास यहाँ इस तरफ हमारा क्लाइंट है, ये हमारा क्रोम था, इस तरफ हमारा क्लाइंट है एंड इस तरफ हमारा सर्वर है। तो आप देखो यहाँ से रिक्वेस्ट गई, ठीक है। सपोज आर वन हम यहाँ से मार रहे हैं, क्लाइंट सर्वर को मार रहा है, एंड यहाँ पे इसकी प्रोसेसिंग हो रही है रिक्वेस्ट को, ये हमारी पूरी की पूरी प्रोसेसिंग है, ठीक है, ये प्रोसेसिंग हो रही है। जब तक प्रोसेसिंग है तब तक आर टू भी चली जाएगी, आर टू की भी प्रोसेस होंगे, अभी रिस्पॉन्स नहीं आया, और आप आर थ्री भी रिक्वेस्ट कर सकते हो। तो अब तीनों रिक्वेस्ट प्रोसेस हो रही हैं, आर वन भी प्रोसेस हो रही है, आर टू भी प्रोसेस हो रही है, आर थ्री भी प्रोसेस हो रही है। सपोज हो सकता है कि आर टू ये जो रिक्वेस्ट है वो पहले ख़त्म हो जाए तो रेस्पॉन्स टू आ जाएगा, यहाँ पे आर ई एस लिख देता हूँ, रेस्पॉन्स टू आ जाएगा। एंड then ये ख़त्म हो जाए तो क्लाइंट को मिल जाएगा रेस्पॉन्स वन, एंड then ये ख़त्म हो जाए तो आप क्लाइंट को मिल जाएगा फिर रेस्पॉन्स, ये वाला रेस्पॉन्स था थ्री एंड ये वाला था हमारा रेस्पॉन्स वन। तो इस तरीके से काम होगा। सिंपल सा आप मतलब समझ रहे हो कि पर्टिकुलर ऑफ पोर्शन सेक्शन, पूरे पेज का एक छोटा सा सेक्शन को अपडेट करने के लिए क्या कर सकते हो आप, रिक्वेस्ट मार सकते हो अपने सर्वर पे एंड वहाँ से आप पैरेलली बहुत सारे रिक्वेस्ट मार के डेटा को फेच कर सकते हो, जैसा मैंने भी आपको एग्जांपल समझा। नॉर्मल रिक्वेस्ट होती है तो क्या होता है भाई, अब देखते जाओ। अगर आपके पास नॉर्मल रिक्वेस्ट होती है तो उस केस में जो क्लाइंट होता, ठीक है, जैसे यहाँ क्लाइंट था, सपोज हमारे लेफ्ट साइड में फिर से एक क्लाइंट है, ये हमारा क्लाइंट है और ये हमारा सर्वर है। तो अब नॉर्मल रिक्वेस्ट में क्या है, सपोज क्लाइंट आर वन रिक्वेस्ट यहाँ कर रहा है सर्वर को, सर्वर जब तक रिक्वेस्ट प्रोसेस कर रहा होगा तब तक दूसरा रिक्वेस्ट नहीं जा पाएगा, ब्लॉक कर देगा ये, ठीक है, सिंक्रोनस तरीका जो है, ठीक है। जब रेस्पॉन्स वन आ जाएगा, हमारा रेस्पॉन्स वन आ जाएगा, तभी आप रिक्वेस्ट टू को यहाँ से कर सकते हो एंड then ये प्रोसेस होगा, ये पूरा हमारा प्रोसेसिंग टाइम है एंड ये भी हमारा प्रोसेसिंग टाइम है। एंड then जब आर टू का जो रिस्पॉन्स आ जाएगा, दैट मीन्स रिस्पॉन्स टू आ जाएगा एंड देन हम रिक्वेस्ट थ्री को मार सकते हैं। तो ये बारी बारी से होता है, एक करो दूसरा, एक करो, एक उसका वेट करो, दूसरा है एंड देन उसका वेट करो। सो आई थिंक आप वर्किंग समझ गए होंगे, सिंक्रोनस एंड एसिंक्रोनस में डिफरेंस समझ गए होंगे एंड एसिंक्रोनस का फ़ायदा भी आप समझ गए होंगे कि कि बेसिकली एसिंक्रोनस हमारा कैसे काम करता है, सिंक्रोनस कैसे काम करता है। अब क्योंकि Ajax का जो फुल फॉर्म मैंने अभी बताया, वो हमने बताया था कि भैया Ajax का मतलब होता है एसिंक्रोनस, इसका मतलब होता है एसिंक्रोनस, इसका मतलब JavaScript एंड XML, ठीक है। अब आप लोग को लग रहा होगा कि यहाँ पे XML है तो XML कहीं ना कहीं XML के साथ ही काम करेगा, तो ऐसा नहीं है। हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग Ajax को यूज़ कर सकते हैं, हम लोग JSON से के साथ भी एंड XML के साथ भी यूज़ कर सकते हैं एंड नॉर्मल टेक्स्ट डेटा के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। ये मल्टीपल चीज़ों के साथ यूज़ होता है। XML तो सिर्फ ऐसे लगा लगा हुआ है फॉर सम हिस्टोरिकल रीज़न, मतलब पहले के रीज़न के लिए लगा हुआ है XML, बट ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ आप XML के XML को मतलब XML को ही यूज़ कर सकते हो, मेरा सिंपल सा कहने का मतलब है, ठीक है। अब बात करते हैं, चलो भैया हम लोग Ajax को प्रैक्टिकली करते हैं कि इस चीज़ को हम लोग प्रैक्टिकली देखते हैं कि <clears throat> क्या हम लोग को कैसे यूज़ करना है, कितने तरीके होते हैं Ajax को यूज़ करने के। तो अब बात करें कि कैसे एक्चुअली में हम लोग कैसे Ajax को यूज़ करेंगे अपने प्रोग्राम में, अपनी वेबसाइट है हमारे पास तो हम लोग कैसे यूज़ करेंगे, ठीक है। तो आपको तीन स्टेप फॉलो करना है। सबसे पहला स्टेप आपको यहाँ फॉलो करना है, मैंने भी बताया था कि हमें चाहिए होगा XML HTTP request, तो हम एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे। कहीं भी आपको सर्वर से डेटा लोड करना है, रिक्वेस्ट मारनी है, तो हम लोग ऑब्जेक्ट बना लेंगे H T T P, X M L H T T P request का, इस वाले तो हमने यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना लिया, सिंपली मैं न्यू लिखूंगा एंड न्यू लिखने के बाद हमने अपने ऑब्जेक्ट का नाम लिख देंगे यहाँ पे XML HTTP request and जो भी यहाँ पे डेटा आएगा ऑब्जेक्ट बनेगा वो रिक्वेस्ट, उसका रेफरेंस रिक्वेस्ट वाले वेरिएबल में आ जाएगा। अब हम लोग इसको यूज़ करेंगे दूसरे स्टेप में, अपने इसको यूज़ करेंगे। यहाँ पे आप देखो तो हम दूसरी, ये पहला स्टेप हमारा हो गया एंड दूसरे स्टेप में हमें क्या कर, करना है, ओपन फंक्शन कॉल करके रिक्वेस्ट को ओपन करना है, ठीक है। अब देखो कह सकते हो, ऐसे समझ सकते हो कि भाई हम ओपन करना चाहते हैं रिक्वेस्ट को विद सम पैरामीटर, ठीक है। तो अब देखो हम simply request dot open function call करेंगे एंड यहाँ पे आपको कौन सा HTTP method use करना चाहते हो ये चीज़ आप पास कर दो। यहाँ पे आप गेट पास कर सकते हो, यहाँ पे आप पोस्ट पास कर सकते हो, और भी जो HTTP method होते हैं, जो तरीके होते हैं HTTP protocol जो हमें प्रोवाइड करता है वो पास कर सकते हैं। और यहाँ पे हम अपना फाइल का नाम या URL पास कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग अपने फाइल नेम भी पास कर सकते हैं। फाइल नेम का मतलब जैसे हमें डेटा हाँ, लोड कराना है about dot P H P से, तो हम लोग यहाँ पे about dot P H P use कर सकते हैं। या सपोज़ हमें डेटा लोड करना है A B C dot J S P से, तो हम यहाँ पे about dot J S P use कर सकते हैं। किसी टेक्स्ट फाइल से डेटा उठा सकते हैं, किसी जेसॉन फाइल से डेटा उठा, उठा सकते हैं। ऐसे करके हम लोग मल्टीपल फाइल से डेटा उठा सकते हैं। एंड फाइनली लास्ट में हम लोग रिक्वेस्ट को सेंड करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, सेंड फंक्शन यूज़ करेंगे रिक्वेस्ट को सेंड करने के लिए। तो ये हमारा थर्ड स्टेप होगा। तीन स्टेप में हमारा काम होता है। अब क्योंकि यहाँ पे हम लोग डेटा गेट कर रहे हैं, डेटा गेट कर रहे हैं, तो हम लोग यहाँ पे कोई पैरामीटर नहीं पास कर रहे हैं। बट हम लोग क्या करेंगे, जब पोस्ट करेंगे, डेटा भेजेंगे भी, तो हम लोग सेट सेंड के अंदर हम लोग यहाँ पे पैरामीटर पास करके डेटा भेज भी सकते हैं, पैरामीटर पास करके डेटा भेज भी कर सकते हैं। तो I think आपको समझ में आएगा, जब आपको किसी फाइल से डेटा को गेट करना होगा तो आप सेंड के अंदर कोई पैरामीटर नहीं पास करोगे, और जब आपको डेटा भेजना होगा तब आप वहाँ पे रिक्वेस्ट की बॉडी भेज सकते हो, बॉडी के अंदर डेटा रख के उसको भेज सकते हो। ये सिंपल सा तीन स्टेप है। अगर आपको रिक्वेस्ट भेजनी है अपने सर्वर को, आप ऑब्जेक्ट बना लो XML HTTP request का, रिक्वेस्ट में रख दो एंड रिक्वेस्ट डॉट ओपन कर दो, पैरामीटर पास कर दो, गेट मेथड, ये गेट एक मेथड है, इसी तरह पोस्ट होता है, पुट होता है, डिलीट होता है, ट्रेस होता है, बहुत सारे मेथड होते हैं। एंड यूआरएल में आपको फाइल का नाम पास करना है या फिर वो यूआरएल जहाँ से डेटा आपका आ रहा है। And finally request dot send करके हम लोग डेटा भेजते हैं। अब Ajax के रिक्वेस्ट को भेजने के लिए बहुत सारे तरीके हैं। ये तो एक सिंपल प्लेन javascript का कोड था, सिंपल प्लेन javascript का कोड था जहाँ पे हम लोगों ने यूज़ किया, ठीक है, हाँ कोड किया। आप Ajax को बहुत सारे तरीके से कर सकते हो। आप jQuery भी यूज़ कर सकते हो। jQuery एक फ्रेमवर्क है जो जो एक छोटा तरीका प्रोवाइड करता है, एक अलग सा फंक्शन प्रोवाइड करता है सिंपली Ajax की रिक्वेस्ट को, मतलब Ajax के ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के लिए।
एंड नॉर्मली आप फेच एपीआई भी यूज़ कर सकते हो जो प्लेन javascript की है, एंड अलग से लाइब्रेरीज आती हैं उनको भी यूज़ कर सकते हो, एन नंबर ऑफ तरीके हैं। तो अब ये एक सिंपल सा तरीका है जिसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। फिर हम आपको jquery को यूज़ करके भी बता देंगे, बहुत ईजी हो। तो हम लोग क्या करते हैं, चलते हैं और हम लोग कोडिंग करते हैं कि कैसे हम लोग इस एक्चुअली एग्जाम्पल को कोड कर पाएंगे अपने प्रोग्राम के अंदर। तो गाइज मैं सिंपली यहाँ पे डेस्कटॉप पे आ गया हूँ और मैं क्या करने वाला हूँ, सिंपल एक वेब प्रोजेक्ट बनाने वाला हूँ, एक फोल्डर बनाने, बनाने वाला हूँ और उसके अंदर दो HTML की फाइल्स बनाने वाला हूँ और उसी, उन्हीं दोनों HTML file की हेल्प से आपको पूरा Ajax का कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो हम सिंपली यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे एंड यहाँ पे लिख देंगे Ajax। ठीक है, सो मैं यहाँ पे लिख दूंगा Ajax work, Ajax underscore work and A B को, ए को मैं क्या कर दूंगा, स्मॉल कर दूंगा एंड इसको क्या करूंगा, अपने वी एस कोड में ओपन कर लूँगा। यहाँ वी एस कोड ओपन कर लेता हूँ एंड सिंपली इस प्रोजेक्ट को इधर से ड्रैग करके इधर ड्रॉप कर दूंगा, फोल्डर को, ना कि प्रोजेक्ट को। एंड यहाँ पे मैं कुछ फाइल बनाऊंगा। पहले मैंने यहाँ पे फॉन्ट को थोड़ा बड़ा कर लिया है और यहाँ पे दो फाइलें बनाऊंगा, बस ज़्यादा कुछ नहीं, दो फाइलें मैं बनाऊंगा। आप देखते जाइए कैसे मैं काम कर रहा हूँ। ठीक है, Ajax के अंदर राइट क्लिक करके न्यू फाइल पे जाऊँगा, एक बना लूँगा index dot H T M L file, ये हमारा होम पेज होगा। एक बना लूँगा about dot H T M L file. ठीक है, अभी आप देखिएगा सारी कहानी आपको समझ में आएगी। एंड ये हो रहा है, इसको होने देते हैं। Index dot H T M L file के अंदर सिंपली मैं लिखूंगा H T M L colon five, आपका पूरा HTML का बेयर बोन्स मिल जाएगा। That means आपको जो बेसिक स्ट्रक्चर चाहिए होता है वो मिल गया। इसको हम लोग क्या कर देंगे, टाइटल में होम कर देंगे एंड हम लोग बॉडी के अंदर आएंगे, यहाँ पे एक एच वन टैग लिखेंगे, लिखेंगे यहाँ पे welcome to home page, simply save कर देंगे। ठीक है, एंड अबाउट के अंदर आते हैं, ये अबाउट के अंदर लिख दिया तो हम लोग क्या करते हैं, इसको चले चलते हैं अपने होम के अंदर एंड अबाउट के अंदर आते हैं, इसको पेस्ट करके यहाँ पे हम लोग कर देते हैं about page and welcome to about page, about page. तो हमने दो पेज बना लिया एंड होम के अंदर और भी लिख सकते हो, यहाँ लिख सकते हो एच टू के अंदर लिख दो वी आर लर्निंग Ajax। ठीक है, एंड यहाँ लिख देते हैं पैराग्राफ के अंदर please do subscribe to learn code with Durgesh. ठीक है, सेव कर देते हैं। अब इसको रन करने के लिए मैं लाइव सर्वर यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपको लाइव सर्वर नहीं पता तो आप यहाँ पे जाके एक्सटेंशन पे जाके लाइव सर्वर इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे जाके सर्च कर लीजिएगा लाइव सर्वर एंड सिंपल ये वाला लाइव सर्वर इंस्टॉल कर लीजिएगा इस पर क्लिक करके। मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मुझे क्या करना है, बस मैं अपने होम पेज पर राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा ओपन विद लाइव सर्वर, आप क्लिक कर दीजिएगा तो आपका जो प्रोजेक्ट है ये देखिए आपका ओपन हो गया। वेलकम देख सकते हो यहाँ पे, welcome to home page, we are learning Ajax, please do subscribe, learn code with Durgesh. ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे, अब हमें अबाउट पेज का डेटा लोड करना है। कैसे लोड करेंगे, हम क्या करेंगे, होम पेज पे एक एंकर लिंक देंगे, जैसे क्लिक करोगे तो हम अबाउट पेज पे चले जाएंगे। ठीक है, अब आप देखते जाइए, होम पेज पे एक लिंक देंगे। तो हम आ जाते हैं होम पेज पे इंडेक्स डॉट एच टी एम एल पे। यहाँ पे लिंक देने के लिए सबसे पहले मैं एच वन यूज़ करूँगा, जिससे हमारी लिंक थोड़ी बड़ी बड़ी आए, ठीक है। लिंक हमारी थोड़ी बड़ी बड़ी है, ये हो गया भाई। एंड इसके अंदर मैं एंकर टैग यूज़ करूँगा, टैब दबाऊंगा एंड एच रेफ के अंदर मैं डाल दूंगा about dot H T M L, about dot H T M L and anchor tag के अंदर जाके मैं लिख दूंगा अबाउट अबाउट पेज, सेव कर दूंगा। एंड वापस आएंगे तो आप देखोगे आप, आपके पास यहाँ पे अबाउट पेज का एक लिंक आ गया। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा हमारा अबाउट पेज ओपन हो जाएगा। एंड अबाउट पेज के अंदर और भी कुछ आप लिख सकते हो। सपोज यहाँ पे आप लिखना चाह रहे हो एच टू, तो एच टू लिख दो अबाउट मी, तो मैं लिख देता हूँ about this page, about this page, ठीक है। एंड पैराग्राफ के अंदर मैं लिख दे रहा हूँ ऐसे ही डमी टेक्स्ट हंड्रेड का, ठीक है। तो हमारे पास बहुत सारा कंटेंट आ गया, आप देखोगे ये तो आप यहाँ पे हो। तो गाइज अब ये जो कॉल हो रहा है वो सिंक्रोनस कॉल हो रहा है। कैसे? जब मैं अबाउट पेज पे क्लिक कर रहा हूँ तो हमारा पूरा डेटा लोड हो रहा है, ठीक है। देखो कैसे अबाउट पे क्लिक किया, ये देखिए ये पूरा का पूरा डेटा लोड हुआ, ठीक है। सपोज मैं यहाँ पे वेलकम टू होम पेज कर देता या कुछ भी लिख देता, वो एक्स्ट्रा चीज़ भी लोड होती है सर्वर से, पूरा पूरा HTML लोड होता। तो ये है सिंक्रोनस। और यहाँ पर ये रीलोड वाली बटन भी चलती है, ये क्या यहाँ पे आपको दिखता भी है, रीलोड की रीलोडिंग का ऑप्शन भी दिखता है। तो यहाँ स्पेलिंग गलत है तो इसको सही करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे रीलोडिंग का ऑप्शन भी दिखता है, यहाँ पे आपको रीलोडिंग का ऑप्शन दिखता है जब आप चाहते हो। बट हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं यार हमारा जो अबाउट का डेटा है ये सब क्यों हम फर्जी लोड करा रहे हैं, ये वाला HTML एंड ये सब लोड करा रहे हैं। हम क्या करें, जैसे ही यहाँ पे एक बटन बना दें, जैसे इस बटन पे क्लिक करें वो अबाउट की चीज़ है वो यहीं पे आ जाए, यहीं पे वो पूरी पूरी अबाउट की चीज़ आ जाए। एसिंक्रोनस, दैट मीन्स हम इसी सेक्शन को अपडेट करना चाह रहे हैं, या हम एक होम पेज पे आके एंड यहाँ पे हम लोग एक कंटेनर बना दें, डिफ नाम दे देते हैं रिजल्ट या कंटेनर, कंटेनर, ठीक है। एक क्लास में एक कंटेनर बना दिया। हम चाहते हैं कि यार हमारा जो पूरा पूरा अबाउट की इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे आ जाए, अबाउट की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ जाए, ठीक है। जैसे हम अबाउट पे क्लिक करें तो हम एक बटन बना देते हैं, बटन, और उसमें लिख देते हैं लोड अबाउट, ठीक है। तो हम चाहते हैं यार हम अबाउट पे क्लिक करके पूरा पूरा यहाँ से डेटा जाके ना देखें, हम जैसा ही अबाउट पे क्लिक करें यहाँ पूरे की पूरी अबाउट की इंफॉर्मेशन लोड हो जाए, कितना बढ़िया हो, तो वो एसिंक्रोनस हो जाएगा। जैसे आप क्लिक करो यहीं पर इंफॉर्मेशन अपने आप से लोड हो गई। तो अब हम लोग क्या करने जा रहे हैं, सबसे पहले आपको ये अननेसेसरी डेटा नहीं चाहिए होगा, सब ये सब चीज़ आपको नहीं चाहिए, ये सब चीज़ आपको नहीं चाहिए, आपको जो एक्चुअल डेटा है वही चाहिए। तो हम अबाउट की जो इन्फॉर्मेशन है पूरी पूरी अबाउट, वो हम, ये रही मेरी इन्फॉर्मेशन, ठीक है, ये हमारी इन्फॉर्मेशन, इसी के बारे में मैंने अबाउट अपने बारे में सब कुछ लिख रखा है। ये रखा हुआ है about dot H T M L page पे। ये हो सकता है इन्फॉर्मेशन अबाउट डॉट जेसन में रखी हो, या हो सकता है about dot P H P हो, कुछ भी हो, ठीक है, सर्वर पे। अभी मैंने एग्जांपल लिया अबाउट डॉट एच टी एम एल।
अब हमें डेटा कहाँ से लोड किया करना है, about dot H T M L से लोड करना है, तो आपको पता ही चल गया। तो हम क्या करेंगे यार, जैसे ही आप लोड अबाउट क्लिक कर रहे हो तो मैं यहाँ लगाऊंगा एक function on click and function call करूँगा लोड अबाउट इंफॉर्मेशन, ठीक है, ये फंक्शन कॉल करूँगा। अब ऑब्वियसली बात ये फंक्शन हमें बनाना पड़ेगा, तो हम लोग इसके नाम को कॉपी कर लेते हैं एंड ऊपर चलते हैं हेड के अंदर, एंड यहाँ हम लोग स्क्रिप्ट टैब टैग स्क्रिप्ट टैग के अंदर, ठीक है, यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं वो वाला फंक्शन। तो हम लोग सिंपली फंक्शन बना लेंगे एंड नाम वही दे देंगे एंड ये फंक्शन हमारा चल जाएगा। जैसे ही आप लोड अबाउट पे क्लिक करोगे, आप देखो पूरा फुल javascript है यहाँ पे। मैंने लिख देता हूँ यहाँ पे लोडिंग, लोडिंग सेव कर देता हूँ और आप देखोगे ये देखिए लोडिंग, दैट मीन्स हमारा ये फंक्शन चल जा रहा है। अब हम लोग यहीं पे AJAX लगाएंगे, यहीं पे हम लोग लगाएंगे AJAX, कॉल टू AJAX, और हमें डेटा लोड कहाँ से करना है, about dot H T M L. हो सकता है कि ये कोई दूसरा यू आर एल होता, बिल्कुल सही था, बट बहुत ईजी होता है, दूसरा यू आर एल होता तब भी आप लोड कर सकते थे। यहाँ पे about dot H T M L की जगह आप वो वाला यू आर एल यूज़ कर लेते। कैसे यूज़ करना वो सब चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ, बस आप देखते जाइए, ठीक है। अब हम वही तीन स्टेप फॉलो करेंगे। सबसे पहले हम लोग बनाएंगे object H T T P request, X M L H T T P request का। तो आप देखते जाइए यहाँ पे हम लिखेंगे न्यू एक्स एम एल, देखो ये बहुत सारा आ रहा है, ये देखिए X M L H T T P request object बन जाएगा। इसको हम एक वेरिएबल रख देंगे, लेट लेट यूज़ कर सकते हो या वेर यूज़ कर सकते हो, वेर यूज़ कर लेते हैं एंड रिक्वेस्ट, ठीक है, ऑब्जेक्ट बन गया। उसके बाद दूसरा स्टेप, इस ऑब्जेक्ट पे हमें ओपन करना है, ओपन फंक्शन कॉल करना है, ठीक है, इंस्टेंशिएटिंग द रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट। तो हम लोग ओपन करने के लिए सिंपली आप रिक्वेस्ट डॉट ओपन, अभी मैंने आपको पीपीटी में बताया था, एंड यहाँ पे दो चीज़ पास करनी है, मेथड, कौन सा H T T P method use करोगे, तो मैं यहाँ यूज़ करूँगा गेट, एंड यहाँ पे हमें कॉमा लगा पास करना है अपने पेज का नाम या यू आर एल। तो हमारा यू आर एल या पेज है about dot H T M L, that's it. And third step है, हमें क्या करना है, हमें रिक्वेस्ट को सेंड कर देना है, बट होल्ड ऑन, रिक्वेस्ट को सेंड करने से पहले हमें जब रिक्वेस्ट का जो उधर से रिस्पॉन्स आ जाएगा सर्वर से, सबको सही सही हो गया, उस समय क्या करना है, वो लिसनर भी हमें लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इवेंट लिसनर डिफाइन करेंगे। देखिए कैसे, हम लोग कहेंगे यहाँ पे रिक्वेस्ट के पास एक प्रॉपर्टी है जिसका नाम है, आप देखो बहुत सारे हैं, इसका उसका नाम है ऑन रेडी। ये देखिए ऑन रेडी स्टेट चेंज। तो जैसे ही स्टेट चेंज होगा, यहाँ पे जो हम फंक्शन देंगे वो कॉल होता रहेगा। तो हम यहाँ पे एक फंक्शन दे रहे हैं, आप देखते जाइए, आप एरो फंक्शन यूज़ कर सकते थे। तो ये फंक्शन अपने आप से कॉल होता रहेगा, call whenever whenever state change, state change, ठीक है। जैसे ही रिक्वेस्ट जाएगी आएगी, उस बीच में बहुत सारे स्टेट चेंजेस होंगे, जब कंप्लीट हो जाएगा वो भी एक स्टेट चेंज होगा, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये फंक्शन अपने आप से कॉल होता रहेगा। तो अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे चेक करेंगे रिक्वेस्ट कंप्लीट हो गई और सक्सेसफुल भी हो गई। तो अब देखते जाओ आप, यहाँ को इफ, इफ लगाना है। अगर रिक्वेस्ट कंप्लीट हो गई तो आपके पास बहुत सारे कोड हैं। देखो कैसे हमारे पास जो रेडी स्टेट है यहाँ पे मिलेगा मुझे, क्या मिलेगा, रेडी स्टेट। तो अब देखो यहाँ पे हम लोग कहेंगे दिस डॉट रेडी स्टेट, ठीक है, हमारा जो रेडी स्टेट है ये बेसिकली कोड हमें मिल जाएगा। रेडी स्टेट एक कोड है, अब मैं आपको कोड दिखा दूँ। देखिए कोड, इस कोड की वैल्यू बहुत सारी हो सकती है। इस कोड की वैल्यू हो सकती है जीरो। जीरो कब होगी, जब client has been created, open is not called it. जैसे ही आप क्लाइंट बना देते हो, दैट मीन्स ऑब्जेक्ट आपने बना दिया एंड अभी रिक्वेस्ट अनसेंट है, तो उस इस वाले इसका कोड जीरो होगा। इसी तरह बहुत सारे कोड है। दिस डॉट रेडी स्टेट का कोड वन होगा, अगर ओपन हो गई, आपने ओपन फंक्शन तो कॉल कर लिया है तो उसका कोड वन हो जाएगा और फंक्शन चलेगा तब भी, बट अभी यहाँ पे इसका कोड वन होगा, ठीक है। इसी तरह हेडर रिसीव के send has been called and header and status are available तो टू हो जाएगा। लोडिंग के केस में थ्री हो जाएगा और फाइनली जब डन हो जाएगी, ऑपरेशन कंप्लीट हो जाएगा तो ये फोर हो जाएगा। इसका मतलब हमें यहाँ कंडीशन लगाना, अगर इसकी वैल्यू फोर हो गई इसका मतलब हमारा सब कुछ डन हो गया। साथ ही साथ में रिक्वेस्ट सक्सेसफुल कब होती है भैया, ठीक है, जब हमारा जो स्टेटस होता है, तो हम कहेंगे दिस डॉट जो स्टेटस है, अगर वो स्टेटस हो गया दो सौ, तो इस तरह से बहुत सारे स्टेटस होते हैं। तो अब देखो इसका मतलब रिक्वेस्ट कंप्लीट हो गई, इसका मतलब जो रिस्पॉन्स है वो सब कुछ ठीक ठाक आ गया वापस। यहाँ पे चार सौ होता तो सर्वर पे कुछ एरर आ गई होती या ऐसा करके बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इंटरनल सर्वर एरर होता है, फाइव हंड्रेड होता है, ठीक है। एंड हम लोग इफ कंडीशन ओपन कर देंगे बस। अब इसके अंदर इसका मतलब हमारी रिक्वेस्ट कंप्लीट हो गई है एंड सक्सेसफुल भी रही है, सक्सेसफुल भी रही है। एंड अब हमें जो काम करना कर देंगे, तो हम यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग लगा के प्रिंट करेंगे, अपना डेटा प्रिंट कर सकते हैं या मतलब अपना this dot response response text पहले प्रिंट कर देते हैं, डेटा प्रिंट कर देते हैं, उसके बाद हम लोग रिजल्ट में इसको फेच करेंगे। तो इस तरीके से काम हो गया। तो ये तो हमारा लिसनर लग गया। जावा javascript लिखने का एकदम सिंपल सा सिंटेक्स था, ठीक है। ये वाला, ये वाला ऑन रेडी स्टेट चेंज क्या करेगा, इस फंक्शन को कॉल करता रहेगा जब भी स्टेट चेंज होगी, ठीक है। एंड आफ्टर, आफ्टर दैट हम लोग क्या करेंगे, आप देखते जाओ, जब ये फंक्शन कॉल हो जाएगा फंक्शन के अंदर ही, अब हम लोग क्या करेंगे, request dot simply send call कर लेंगे, बस हमारे रिक्वेस्ट यहाँ से सेंड हो जाएगी। तो तीन स्टेप हो गया, सबसे पहला स्टेप ये था, दूसरा स्टेप ये था एंड तीसरा स्टेप ये था। ये, ये तो हमने क्या किया, ये लिसनर लगाया है, ठीक है, इतना काम किया। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग चलते हैं एंड हमारा पेज रीलोड हो गया, हम कंसोल ओपन कर लेते हैं, राइट साइड में, राइट साइड में कंसोल ओपन कर लेते हैं यहाँ पे।
एंड सिंपली मैं लोड अबाउट पे क्लिक कर रहा हूँ तो देखिएगा, ये देखिए पूरा का पूरा डेटा कंसोल डॉट लॉग से प्रिंट हुआ है, H T M L index dot H T M L से ट्वेंटी लाइन से, मतलब यहाँ से प्रिंट हुआ है। इसका मतलब इस दिस डॉट रिस्पॉन्स में सारा का सारा डेटा हमारा आ चुका है। और अगर हमारा सारा सारा डेटा आ चुका है तो हम उसको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। और अभी भी आप देखो ये पेज हमारा वही है, index dot H T M L page है। तो इसको हम लोग इस जो डेटा आया है दिस डॉट रिस्पॉन्स को, उसको हम लोग डालते हैं इस कंटेनर के अंदर। तो कंटेनर के अंदर डालने का बहुत ईजी तरीका है। इसको सिंप और भी तरीका आसान करने के लिए इसको आईडी दे दो। कंटेनर को मैंने आईडी बना दिया है। एंड हम लोग यहाँ पे कंसोल के प्रिंट करने के साथ साथ हम लोग यहाँ यूज़ करेंगे document dot get element by ID और हम यूज़ कर लेंगे यहाँ container and dot inner H T M L use करेंगे property inner H T M L and हम अपना दिस डॉट रिस्पॉन्स टेक्स्ट वहाँ पे रिस्पॉन्स टेक्स्ट वहाँ पे यूज़ कर लेंगे, रिस्पॉन्स टेक्स्ट यूज़ कर लेंगे। बस अब हमारा जो रिस्पॉन्स होगा वो यहाँ भी आ जाएगा। देखिए तो ये अबाउट जो था वो यहाँ भी आ चुका है, ठीक है। अब हम अब हमें इस पर क्लिक करके अबाउट पेज पे जाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, विदाउट रीलोडिंग द पेज हम लोग यहाँ पे इसको दिखा सकते हैं। यहाँ पे जैसे इस तरह से हम लोग और भी बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। अगर हमारे पास कोई डेटा ऑब्जेक्ट है, जैसे हमारे पास कोई जेसन की फाइल है, यहाँ पे हमने डेटा डॉट जेसन रखा है, जेसॉन रखा है, एंड हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है, इसके अंदर हमारे पास हेडिंग है, तो डबल कोट्स यूज़ करते हैं भाई। हेडिंग है, हेडिंग में लिखा हुआ है व्हाट इज़ योर नेम, ठीक है। एंड यहाँ पे हमारे पास कंटेंट है, कंटेंट है, कंटेंट का लिखा है my name is my name is Durgesh Kumar Tiwari. तो आप क्या कर सकते हो, आप इस पूरे पूरे डेटा को वहाँ से लोड करा सकते हो। सेम तरीका वही है, आप फाइल का नाम about dot H T M L की जगह यहाँ पे आप डेटा डॉट जेसॉन कर दो एंड अब जेसॉन से डेटा आएगा एंड वो पूरा का पूरा डेटा यहाँ पे आ जाएगा, जिसको हम लोग पार्स कर सकते हैं जेसॉन में। अब देख, देखिएगा, ये देखिए स्ट्रिंग फॉर्मेट में आ गया। इस डेटा को आप पार्स करके भी प्रिंट कर सकते हो, ठीक है, या यूज़ कर सकते हो अपने हिसाब से। यहाँ तो मैंने सिंपली प्रिंट उसमें डाल दिया था, बट आप यहाँ जेसॉन डॉट पार्स यूज़ कर सकते हो एंड आप this dot this dot text या रिस्पॉन्स टेक्स्ट को आप पार्स कर सकते हो एंड ये आपको एक ऑब्जेक्ट दे देगा, let O B, and then आप अलग हिसाब से अपने ऑब्जेक्ट को, मैं तो अभी कंसोल पे दिखा रहा हूँ, बट आप अपने हिसाब से इस ऑब्जेक्ट को यूज़ कर सकते हो। तो मैंने सिंपली प्रिंट कर दिया, आप समझ जाओगे। तो इस इस हिसाब से आप यूज़ कर सकते हो। हम लोग कंसोल चल के देखते हैं एंड कंसोल पे आपको बहुत अच्छी चीज़ देखने को मिलेगी अबाउट। ये देखिए आपको वो वाला ऑब्जेक्ट मिल गया जिसके अंदर कंटेंट है my name is Durgesh Kumar Tiwari and heading है व्हाट इज़ योर नेम, ठीक है। सो इस तरीके से आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो, बहुत मतलब बहुत ईजी है Ajax को यूज़ करना, बट ये तरीका बहुत कम यूज़ होता है। एग्जैक्ट यही यही चीज़ आप विद इन टू लाइन्स भी कर सकते हो jquery की हेल्प से। तो सेम तरीका अगर आप यूज़ करते हो jquery तो आप एक लाइन के अंदर ही कर सकते हो। किस कितने लाइन के अंदर? सिंपल एक लाइन के अंदर यूज़ कर सकते हो। इसीलिए फ्रेमवर्क ज़्यादा प्रेफर किए जाते हैं कि भैया इतनी सारी लाइन को लिखने, आप देखो यहाँ से मैंने फंक्शन लिखा दस लाइन से शुरू किया था एंड पच्चीस लाइन तक एक कॉल के लिए लिखा है। तो अगर भाई ये काम एक लाइन से हो जा रहा है तो फिर मतलब कैसे करोगे भाई? बार बार दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस लाइन कौन लिखेगा जाके दस दस लाइन? एक लाइन वाली चीज़ यूज़ करके हम लोग देखते हैं कि एक लाइन से कैसे होगा। तो आपको चाहिए होगी लाइब्रेरी कौन सी? आपको चाहिए होगी लाइब्रेरी jquery की। तो आप गूगल पे आ जाओगे, यहाँ पे लिखोगे jquery and C D N लिख दो, सी डी एन एंड यहाँ देखो सी डी एन ले लेते हैं हम लोग, मैनिफेस्ट पे चलते हैं एंड ये वाली लिंक ले लेते हैं, ठीक है। ये वाली लिंक हम लोग देखिए कॉपी कर लेते हैं एंड अपने index dot H T M L पे आ जाते हैं। एंड लगाना कहाँ है भाई, आप टॉप पे भी लगा सकते हो, बट हम लोग थोड़ा बचने के लिए जो कोड लिखा है वो मिक्स ना हो, हम लोग यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है। सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक है, तो सही से कॉपी नहीं हुआ, तो मैनिफेस्ट पे क्लिक करते हैं, ये क्लिक करते हैं एंड पेस्ट कर देते हैं। तो jquery लग चुकी है हमारे प्रोजेक्ट में एंड ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, पूरा पूरा jquery का इस्तेमाल करेंगे, आपको समझ में आ जाएगी आई थिंक, अभी देखिएगा, ठीक है। अब हम लोग इसके नीचे jquery लिख सकते हैं, बस आप याद रखिएगा इसके नीचे ही लिखिएगा, इसके ऊपर मत लिखिएगा, ये लोड हो जाएगी तभी हम लोग की jquery चलेगी। तो हम लोग एग्जैक्टली वही काम करते हैं, बट हम क्या करेंगे इस बार, हम इस बार डेटा वही लोड करेंगे बट दूसरी बटन बनाएंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, एक बटन बना देते हैं jQuery load, jQuery load, jQuery load and इसकी आईडी दे देते हैं, बटन की आईडी दे देते हैं, बटन की आईडी दे देते हैं, कुछ भी क्या देते हैं आईडी यार, ID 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 J button, ठीक है, जे एंड क्वेरी इस तरह लिखते हैं, ठीक है, एंड आईडी नाम देते हैं जे बी टी एन, ठीक है, ये आईडी हो गई। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे, हम चाहते हैं भैया हमारे जेसन डेटा डॉट जेसन का डेटा पूरा आ जाए। तो अब यहाँ पे हम लोग लगाएंगे कुछ चीज़ें। देखो पूरा सिंटेक्स jquery का लिखेंगे, अगर आपको jquery नहीं आती है तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, आप जाके वहाँ से देख सकते हो, ठीक है। मैं लिंक दे, दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आई बटन के ऊपर भी दे दूंगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हम चाहते हैं जैसे हमारा डॉक्यूमेंट लोड हो, हमारा एक फंक्शन कॉल हो जाए, तमाम चीज़ करना चाहते हैं, तो आपको ऐसा लिखना है, ठीक है। ये डॉलर में jquery एंड हम कहेंगे जैसे हमारा डॉक्यूमेंट डॉट रेडी, जैसे हमारा डॉक्यूमेंट रेडी होगा ये फंक्शन चल जाएगा। एंड इसके अंदर हम एक और फंक्शन पास करेंगे। देखिए हम लिखेंगे फंक्शन एंड ये देखिए एक और फंक्शन मैंने पास किया, ये फंक्शन है, इसका नाम नहीं है, अनोनिमस फंक्शन है, एंड ये इसकी बॉडी है, एंटर कर देंगे। तो जैसे ही डॉक्यूमेंट हमारा रेडी होगा, जैसे ही डॉक्यूमेंट हमारा रेडी होगा ये फंक्शन चल जाएगा, ये वाली चीज़ चल जाएगी, ठीक है। डॉक्यूमेंट इज रेडी है, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा डॉक्यूमेंट इज रेडी, हमारा डॉक्यूमेंट रेडी है। अब हम क्या करेंगे, हम लगाएंगे क्लिक लिसनर। तो हम कहेंगे यार हमारी उसकी आईडी थी जे बटन, तो आईडी को टारगेट करने के लिए आपको लिखना है हैज़ एंड लिखना है जे बटन डॉट, मतलब ये वाली बटन जे बटन जैसे ही क्लिक होगी, क्लिक होगी, जैसे ही क्लिक करेंगे एक फंक्शन और कॉल करेंगे, तो जैसे ही क्लिक होगी आपका ये फंक्शन फिर से कॉल हो जाएगा, ठीक है। दैट मीन्स बटन भी क्या हो गई हमारी, क्लिक हो गई। अब अगर बटन क्लिक होगी तो हम लोग को लगाना है यहाँ पे Ajax कॉल, तो आपको सिंपली लिखना है गेट लगाना है, तो आप लिखेंगे डॉलर डॉट गेट। अगर आपको पोस्ट लगाना होता तो आप यहाँ पे पोस्ट लगा देते हैं, ठीक है। आप इसमें गेट पोस्ट कैसे चेंज करते हैं, यहाँ पे, ठीक है, इसमें अलग से फंक्शन ही दिया गया है, तो हम लिखेंगे गेट एंड गेट के अंदर कहाँ से डेटा लोड करना है तो हम लिखेंगे डेटा डॉट जेसन एंड अगर सक्सेस हो जाता है तो हम यहाँ पे पास करेंगे अपना कॉल बैक। कैसे कॉल बैक, सिंपली हम यहाँ पे एक अपना फंक्शन पास करेंगे एंड आपको यहाँ पे डेटा मिल जाएगा सिंपल। तो हम लॉग कर देते हैं सिंपली कंसोल डॉट लॉग। तो इसमें सिर्फ कॉल बैक फंक्शन का पूरा पूरा खेला है, ठीक है। सो जैसे ही गेट होगा यहाँ से डेटा आएगा एंड ये फंक्शन कॉल हो जाएगा, इस डेटा वेरिएबल में आ जाएगा एंड सिंपली मैंने यहाँ पे पास कर दिया। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डेटा से पहले कंसोल डॉट लॉग एंड लिख देता हूँ जे डेटा फ्रॉम, या लिख देते हैं jquery, आप समझ जाओगे, ठीक है। तो इतना ईजी है, ये एक ही फंक्शन, ये इतने में काम हो गया जो काम हम ऊपर इतने बड़े में कर रहे थे, ठीक है। तो इस इसलिए फंक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, jquery फ्रेमवर्क ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अब हम लोग दोनों काम करेंगे। सबसे पहले हम लोग आएंगे एंड हम लोग अबाउट लोड अपना नॉर्मल यूज़ करेंगे, परफेक्ट है। एंड देन हम लोड jquery लोड पे क्लिक करेंगे, ये देखिए तो ये कह रहा है कंसोल की स्पेलिंग गलत हो गई 57 लाइन्स पे। सो आ जाते हैं वापस, ये देखिए कंसोल की स्पेलिंग गलत हो गई, कोई दिक्कत नहीं, सही कर लेते हैं। एंड लोड पे क्लिक करते हैं, हमारा वाला पहले वाला तो चल रहा है, परफेक्ट है। एंड इसको हम लोग क्लियर कर देते हैं एंड इस पर क्लिक करते हैं, ये देखिए jquery से भी लोड हो गया। तो चीज़ वही है, इससे भी आप डेटा लोड कर सकते हैं एंड इससे भी डेटा लोड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं। सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा जेसन है क्या। अगर आप कहोगे तो नेक्स्ट में थोड़ा सा एडवांस वीडियो बना दूंगा जिसमें हम लोग कुछ और बैकएंड की एपीआईज बना के कॉल कर लेंगे या सर बहुत सारी फेक एपीआईज हैं उनको भी यूज़ कर लेंगे। सो आई थिंक इस वीडियो में इतना रखते हैं, काफ़ी लंबी वीडियो हो रही है and I think it's all about Ajax. इतना Ajax बहुत काफ़ी है। अगर आप एक बिगिनर हो या फिर आप इंटरमीडिएट लेवल पे हो तो Ajax क्या होता है, इसको कैसे यूज़ करते हैं, इस वीडियो को इतना रखते हैं। अगर आपको वीडियो समझ में आई तो भाई वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के बीच मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और लाइक, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।